एक ही सफ में खड़े हो गए दोनों नो कोई राह बंदा नो कोई राह बंदा नवाज असलाम आलेकुम रमजान बस आ ही गयह है पर कोरोना के असर में है इसलिए कई तरह के सवाल है प्रशासन सतर्क है, फिक्रमंद है लेकिन लॉक्डाउन में लोगों ने कोरोना देखा है उसे आरही परिशानियों से रुबरू हुए है जिम्मेदारी दिखने लगी है और इसकी जरूरत भी है सब तरब से कोशिशे हुई है सबने मन बना रखा है, घर में रहेंगे, इबादत करेंगे, रोजे रखेंगे, तराबी पड़ेंगे लेकिन बाहर नहीं निकलेंगे दूसरा मसला रमजान की जरूरते हैं, जो एहम है उसके लिए कोशिशे हो रही है खलीस अल्ला की इबादत है और रमजान का मतलब ही तयारी है, सबर है और मुश्कील हालात डटे रहना है अभी तक रमजान में बहतरीन फल से लेकर लजीज खाना दस्तर खान बरह रहा है पर इस बार हाला जुदा है अल्ला जो इंतिजाम कर दे उस पर शुक्र करे और बताए रोजे का मतलब ही सबर है सिर्फ दिन भर ही नहीं करेंगे पूरे मेहने करेंगे और जैसा भी होगा उससे निपट लेंगे जो हमारे पास है उसी से काम चलाएंगे और बताएंगे इनी हालात से निपटने के लिए रोजे रखे जाते है जो होगा इंशाला अच्छा होगा और सबर ही हतियार है रमजान मुबारक जय हिन